क्या आप सभी ने कभी ऐसा Game खेला है जिसका एंड कर पाना काफ़ी मुश्किल हो? बस आप कोशिश करते जा रहे हैं और Game ख़त्म होने का नाम ही नहीं ले रहा है। पर आज के ज़माने में इंटरनेट की वजह से आप मुश्किल से मुश्किल Game काफ़ी आसानी से पार कर लेते होंगे, पर पहले को लोगों को Game का एंड देखने के लिए उस Game को पूरा पार करना पड़ता था। इस वीडियो में मैं आपको कुछ ऐसे GAMES की ENDING के बारे में बताऊंगा जिसके बारे में आप शायद ही जानते होंगे। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
फ्लैपी बर्ड। फ्लैपी बर्ड एक साधारण Game है जिसमें आपको बर्ड को बिना किसी वॉल से टच किए आगे बढ़ाना होता है स्क्रीन पर टैप करके। फ्लैपी बर्ड को डॉम नाम के एक Game डेवलपर ने बनाया था। इस साधारण Game ने कुछ ही हफ्तों में पूरी दुनिया को अपना दीवाना बना लिया था। डॉम को इस Game को बनाने में सिर्फ कुछ दिनों का ही समय लगा था, इसलिए डॉम को जरा सी भी उम्मीद नहीं थी कि ये सिंपल सा Game लोगों को इतना पसंद आएगा। आज के समय फ्लैपी बर्ड के ऐप स्टोर और गूगल प्ले स्टोर पर मिलकर पचास मिलियन से भी ज़्यादा डाउनलोडर्स मौजूद है। और जब फ्लैपी बर्ड वायरल हुआ था तब ऐसा कोई भी सोशल मीडिया नहीं था कि जिस जगह इस Game की बात ना हो रही हो। और कई लोगों का मानना है कि इस Game का कोई एंड he नहीं है और इस Game को सिर्फ लोगों के पेशेंस लेवल को चेक करने के लिए बनाया गया था। लोग इस Game से बहुत जल्दी चिढ़ तो जाते थे, पर फिर भी इस Game को खेलना बंद नहीं करते थे। और कुछ लोगों ने इस Game को ख़त्म भी किया है, पर कुछ लोगों को इस Game की ENDING खास नहीं लगी। जब इस Game में नौ सौ निन्यानवे पॉइंट्स पूरे हो जाते हैं तब फ्लैपी बर्ड के सामने मारियो आता है और फ्लैपी बर्ड कभी भी मारियो से आगे नहीं जा पाता है और मारियो फ्लैपी बर्ड को मार देता है और Game वहीं पर ख़त्म हो जाता है। तो सोचिए दोस्तों, इतनी मेहनत करने के बाद इस Game ने कितने लोगों को लास्ट में DISAPPOINT किया होगा। आप सभी ने Subway surfer Game अपनी आज तक की लाइफ में एक ना एक बार तो खेला होगा। इस Game को दो हज़ार बारह में साइबो और गीरू कंपनी ने मिलकर लॉन्च किया था। यह Game जैसे ही लॉन्च हुआ और कुछ ही दिनों में यह Game सुपरहिट हो गया और महंगे से महंगे फ़ोनों में और सस्ते से सस्ते फ़ोनों में यह Game देखा जाने लगा। दोस्तों, इस Game के रूल्स काफ़ी सिंपल है और इसलिए हर कोई इस Game को खेलते हुए घंटों बिता देता है। Game में एक प्लेयर होता है जो पुलिस वाले और उसके कुत्ते से बचकर भाग रहा होता है और भागते हुए उसे कॉइन्स कलेक्ट करने होते हैं और साथ ही अपने रास्ते में आने वाले ऑब्स्टिकल से भी बचना होता है। पर एक साल पहले टेम्पल रन Game भी लॉन्च हुआ था, पर लोगों ने उस पर इतना ध्यान नहीं दिया। पर Subway सर्फर के बाद टेम्पल रन भी काफ़ी हिट होने लग गया था। उस समय काफ़ी कंपनियों ने ऐसे Game लॉन्च किए, पर Subway सर्फर का मुकाबला कोई भी Game नहीं कर पाया। और बहुत से लोगों का मानना है कि Subway सर्फर एक एंडलेस Game है जिसे कितना भी खेलो उसका कभी एंड he नहीं होता। पर टेक्निकली देखें तो यह Game भी एंडलेस है, क्योंकि हर डिवाइस में एक लिमिटेड मेमोरी होती है जिसमें एक लिमिट तक डेटा स्टोर किया जा सकता है। पर Subway सर्फर के डेवलपर्स का कहना सही है कि उसका Game एंडलेस है, पर जैसे जैसे आप इस Game को खेलोगे, इस Game का डाटा आपके फ़ोन स्टोरेज की मेमोरी में सेव होता जाएगा और एक समय आने पर मेमोरी फुल होने की वजह से यह Game क्रैश हो जाएगा और Game एंड हो जाएगा। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन पर क्लिक कीजिए क्योंकि हमारी नई वीडियो की नोटिफिकेशन मिले आपको सबसे पहले। दोस्तों, आप सभी ने डक हंट Game तो खेला ही होगा, एक ना एक बार आपने अपनी ज़िंदगी में यह Game तो ज़रूर खेला होगा। यह Game इतना पॉपुलर है, इसकी पॉपुलैरिटी का अंदाज़ा आप ऐसे लगा सकते हैं कि अट्ठाईस मिलियन कॉपीज़ इस Game की अभी तक बिक चुकी है। डक हंट Game में प्लेयर के पास एक गन होती है और उस गन से स्क्रीन पर उड़ रही बतखों को शूट करना होता है। इन बतखों को एक कुत्ता घासों में से उड़ाता रहता है और जब आप उन बतखों को शूट नहीं कर पाओगे तो वह कुत्ता आपके ऊपर हंसता है, कुछ इस तरीके से। इस Game के डेवलपर का कहना है डक हंट Game उनके बेस्ट सेलिंग गेमों में से एक है, पर ज़्यादातर लोग इस Game की ENDING के बारे में नहीं जानते होंगे। जब प्लेयर इस Game की निन्यानवे लेवल को पार करता है और फिर से लेवल जीरो पर पहुँच जाता है। इस Game की ENDING बाकी गेमों की तरह भी DISAPPOINT करने वाली है और उस लेवल पर बहुत सारी डक आसमान से ज़मीन पर गिरती हुई दिखती है, जिनको निशाने लगा पाना नामुमकिन है। जब सारी डक नीचे गिर जाती है तो वह डॉग फिर से आता है और प्लेयर के ऊपर हंसता है और Game ख़त्म हो जाता है। आप सभी जब क्रोम ब्राउज़र यूज़ करते होंगे और इंटरनेट जब नहीं चलता होगा, तभी आपको आपके क्रोम ब्राउज़र के स्क्रीन पर एक Game दिखता होगा और उस Game में आपको एक डायनासोर दिखता होगा और उस Game का नाम है टी-रेक्स Game. इस Game को खेलना बहुत आसान है। जैसे फ्लैपी बर्ड Game में बर्ड खुद आगे बढ़ती थी, वैसे ही इस Game में टी-रेक्स खुद आगे बढ़ता है और प्लेयर को स्क्रीन पर टैप करके सामने आने वाली ऑब्स्टिकल्स के ऊपर से जंप करवाना पड़ता है। क्रोम के डेवलपर का कहना है कि इस Game को इसलिए बनाया है ताकि जब यूज़र के पास इंटरनेट ना हो तो बिना इंटरनेट के भी यूज़र का टाइम पास हो सके। यह Game साल दो हज़ार अठारह में दो सौ सत्तर मिलियन बार खेला गया था, इसलिए क्रोम के डेवलपर को इस Game को मैनेज करने के लिए एक टीम बनानी पड़ी। दोस्तों, जैसे सभी Game की ENDING होती है वैसे इस Game की भी ENDING है। क्रोम के डेवलपर का कहना है कि उन्होंने इस Game के कोड को काफ़ी क्रिटिकल तरीके से लिखा है, जिसकी वजह से इस Game को पूरा करने में एक करोड़ सत्तर लाख साल लगेंगे और जब तक तो प्लेयर मर चुका होगा। दुनिया के सबसे सुपरहिट गेमों में से सुपर मारियो, और सभी ने अपनी लाइफ में इस Game को एक ना एक बार तो खेला होगा। पर क्या आपको पता है इस Game का एंड कैसे होता है? इस Game में मारियो का काम है प्रिंसेस को बचाना, जिसे ड्रैगन ने किडनैप किया होता है। और इस Game में आठ लेवल होते हैं और हर लेवल को आप जैसे जैसे पार करोगे वैसे वैसे लेवल हार्ड होते जाएंगे। और बहुत सारे प्लेयर इस Game के एंड तक पहुंच भी पाए और बहुत सारे प्लेयर इस Game के एंड तक पहुंच भी नहीं पाए। पर जब आप इस Game के एंड तक पहुंचोगे वहां पर आपको एक प्रिंसेस देखने को मिलेगी जिसको ड्रैगन ने किडनैप किया होता है और मारियो ड्रैगन को मार के प्रिंसेस को बचा लेता है और इस तरीके से इस Game का एंड हो जाता है।
दोस्तों, आप सभी ने अमोंग अस Game के बारे में तो सुना ही होगा और अमोंग अस ये Game इस साल कुछ ज़्यादा ही पॉपुलर हो गया। ये काफ़ी सिंपल Game है और सिंपल होने के बावजूद ये लोगों को काफ़ी पसंद आया और इस Game को लेकर तरह तरह की थ्योरीज आने लगी। इस Game का एंड कैसे होता है इस Game को खेलने वाले सभी लोगों को पता होगा, पर एक थ्योरी के हिसाब से Game में कोई इम्पोस्टर होता ही नहीं, बल्कि स्पेस में काफ़ी समय बिताने के बाद क्रू मेंबर की ही मेंटल हेल्थ इतनी ख़राब हो जाती है वो किसी भी काम को ठीक से नहीं कर पाता है और बाकी सभी क्रू मेंबर्स को अपना दुश्मन समझने लगता है और एक एक करके सभी को शिप के बाहर फिंकवाने लगता है और खुद को हीरो समझने लगता है। पर उसकी यही सोच आपको इम्पोस्टर में बदल देती है। यानी इस थ्योरी के मुताबिक जो इम्पोस्टर होता है वो भी असल में क्रू मेंबर ही होता है, बस उसकी मेंटल हेल्थ ठीक नहीं होती। यह स्टोरी थी अमोंग अस Game की थ्योरी के मुताबिक। दोस्तों, आप सभी ने नोकिया के snake Game को तो देखा होगा और शायद हम सब ने बचपन में सबसे पहले इसी Game को ही खेला होगा, क्योंकि नोकिया फ़ोन काफ़ी पॉपुलर था और उसी वजह से यह Game भी काफ़ी पॉपुलर हुआ। पर क्या आप जानते हैं इस Game का एंड कैसे होता है? दोस्तों, ये किसी को भी नहीं पता कि इस Game का एंड कैसे होता है, क्योंकि इस Game को एक इंटरनेट यूज़र ने काफ़ी देर तक खेला और उस वीडियो को इंटरनेट पर डाल दिया और उस Game में snake काफ़ी बड़ा हो गया था कि उसकी स्क्रीन में इतनी सी भी जगह नहीं बची थी और यूज़र को लगा अभी इस Game का एंड हो जाएगा, पर ऐसा नहीं हुआ और थोड़ी देर बाद snake ने अपने टेल को ही हिट कर दिया और Game एंड हो गया। मतलब इस Game का भी एंड नहीं है, पर आप सभी इसे ही इस Game का एंड समझ सकते हो।
तो दोस्तों, वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और ऐसे ही Tricky Facts देखने के लिए बने रहिए हमारे चैनल Tricky World पर।